नमस्ते सदा वत्सल्य मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों। शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते बढ़े डिफेंस अपडेट की तरफ, जो कि पृथ्वी डिफेंस व्हीकल को लेकर आ रही है। हाल ही में भारत डायनेमिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष ने बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस के बारे में एक बड़ी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि पृथ्वी डिफेंस व्हीकल यानी कि PDV, जो कि एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल है जिसे कि बाहरी वातावरण में आने वाले खतरों को खत्म करने के लिए डिजाइन किया गया है, इस पर काम काफी तेजी से चल रहा है। और ये जो PDV है ये टू स्टेज यानी कि दो स्टेज वाली सॉलिड फ्यूल इंटरसेप्टर मिसाइल है और ये 50 से 180 किलोमीटर की ऊंचाई पर ऑपरेट होती है, जो कि बाहरी वातावरण यानी कि एक्सो एटमॉस्फेरिक में बैलिस्टिक मिसाइलों को निशाना बनाती है। PDV की सबसे खास विशेषता यह है कि इसका डीआरडीओ के द्वारा तैयार किया गया इमेजिंग इंफ्रारेड सीकर, और ये टेक्नोलॉजी PDV को वास्तविक हथियार यानी कि एक रियल वेपन और एक डिकॉय के बीच अंतर करने में सक्षम बनाती है, जिससे कि ये अपने टारगेट को सुनिश्चित करती है। दरअसल दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत अपनी टू टायर्ड यानी कि दो स्तरीय बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रणाली के पहले चरण के तैनात की शुरू कर चुका है और ये प्रणाली एक्सो एटमॉस्फेयर में बैलिस्टिक मिसाइलों को खत्म करने के लिए PDV को पृथ्वी एयर डिफेंस मिसाइल के साथ जोड़ती है, जिसकी संयुक्त मारक क्षमता 50 किलोमीटर से लेकर 180 किलोमीटर तक होती है। और इस सिस्टम में दोस्तों एक advance air defence interceptor missile भी होती है, जिसे कि 20 से 40 किलोमीटर की ऊंचाई पर इंडो एटमॉस्फेयर के अंदर मिसाइलों को लक्षित करने के लिए डिजाइन किया गया है। और PDV की डिप्लॉयमेंट दोस्तों एक बड़ा मील का पत्थर भी है भारत की robust ballistic missile defence shield का। दोस्तों जनरल इलेक्ट्रिक और HAL G four one four engine deal को लेकर फाइनल बात करें, जिसके तहत जी एच एल को 80% ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी प्रदान करेगा। लेकिन अब जी की तरफ से कहा जा रहा है कि वो अब डीआरडीओ के साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं ताकि दोनों साथ में मिलकर एक नया 120 किलोन्यूटन इंजन को तैयार कर सकें, जो कि एफ फोर वन फोर प्लेटफॉर्म पर आधारित होगा और ये 5.5 जनरेशन के AMCA मार्क टू को पावर देगा। साथ ही जी ने कहा कि ये टू स्टेज फैन साथ ही forward swept all black design होगा। जी की तरफ से यह भी कहा गया है कि वो इस इंजन का 10% तक प्रेशर रेशो को बढ़ाएगा, जो कि 4% तक फ्यूल कंजप्शन को कम कर सकता है और ये वर्तमान के एफ फोर वन फोर इंजन की तुलना में 20% ज्यादा थ्रस्ट देगा। यानी कि दोस्तों AMCA के लिए जो स्वदेशी इंजन भारत बनाना चाहता है अपने विदेशी पार्टनरशिप के साथ, उसमें दोस्तों अमेरिका कुछ अलग ही अंदाज से घुसने की कोशिश कर रहा है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। बेंगलुरु के स्टार्टअप ने अब स्वदेशी गैस टरबाइन इंजन को तैयार करने का काम शुरू कर दिया है। और दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट बात इसीलिए भी है कि अभी तक GTRE जिस इंजन को तैयार कर रहा है उसे काफ़ी लंबा वक्त लग गया है, लेकिन वो भी अब अपने एडवांस स्टेज पर पहुंच चुका है। लेकिन यहाँ पर जो स्टार्टअप्स हैं वो अब स्वदेशी गैस टरबाइन इंजन के विकास के लिए आगे आ रही हैं।
और ऐसे ही बैंगलोर की एक स्टार्टअप जिसका नाम Nabhdrishti Aerospace है, उन्होंने आई I M A venture से तीन करोड़ रुपए की फंडिंग हासिल कर ली है। और ये जो इन्वेस्टमेंट है वो फ्यूल इंजेक्टर और कंबस्टर कंपोनेंट्स के कठोर परीक्षणों के माध्यम से ईंधन फ्लेक्स कंबस्टर प्रोटोटाइप के विकास के लिए है। टेक्नोलॉजी से दोस्तों एरोस्पेस इंडस्ट्री में एक बड़ी क्रांति आएगी। दरअसल ये जो फंडिंग इन्होंने जुटाई है उसके जरिए Nabhdrishti Aerospace अपने कंबस्टर डिजाइन को और ज़्यादा मैच्योर करेगा, जो कि गैस टरबाइन इंजन में एक महत्वपूर्ण कंपोनेंट भी होता है। और फ्यूल फ्लेक्स कंबस्टर तैयार करके कंपनी का लक्ष्य ईंधन की एक विस्तृत श्रृंखला के साथ एक इंजन को तैयार करना है, जो कि काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी प्रदान करेगा और पारंपरिक स्रोतों पर निर्भरता भी कम करेगा। और इस तरीके से जो स्टार्टअप कंपनियां सामने आई है, खास करके गैस टरबाइन इंजन को विकसित करने को लेकर, ये भारत की एरोस्पेस महत्वाकांक्षाओं के लिए एक महत्वपूर्ण विकास भी है। और अगर ये कंपनी स्वदेशी गैस टरबाइन टेक्नोलॉजी को विकसित कर लेती है तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि Nabhdrishti Aerospace इस महत्वपूर्ण क्षेत्र में आत्मनिर्भरता हासिल कर लेगा और भारत में देसी जेट इंजनों के निर्माण का रास्ता और मजबूत होगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों हाल ही में आप सबको मैंने डिफेंस अपडेट में बताया था कि भारत ने इजराइल को हथियार एक्सपोर्ट किए हैं, लेकिन दोस्तों अब यहां पर एक बड़ी बाधा स्पेन ने लगा दी है। स्पेन ने भारत से इजराइल को हथियार ले जाने वाले मालवाहक जहाज यानी कि कार्गो शिप को रोक दिया है, और जिसके लिए स्पेन ने यह बहाना लगाया कि वो मध्य पूर्व में शांति चाहता है। भारत से इजराइल तक 27 टन विस्फोटक सामग्री ले जाने वाले डैनिश फ्लैग वाले व्यापारिक जहाज को स्पेनिश बंदरगाह पर खड़े करने की अनुमति भी नहीं दी गई। स्पेन के विदेश मंत्री की तरफ से कहा जा रहा है कि यह पहली बार है जब स्पेन ने ऐसा कदम उठाया है। साथ ही उन्होंने कहा कि स्पेन इस बात को लेकर काफी एक सख्त रुख रखता है कि मध्य पूर्व को अधिक हथियारों की कोई जरूरत नहीं है। आपको मैं बता दूं कि ये शिपमेंट भारत के चेन्नई से रवाना हुआ था और हाइफा के इजरायली बंदरगाह के लिए इसे भेजा गया था, जिसमें कि एक्सप्लोजिव मटेरियल्स थे यानी कि विस्फोटक सामग्री थी। लेकिन दोस्तों अब इस तरीके की जो रोक लगाई है स्पेन के जरिए, इससे डेफिनेटली स्पेन और इसराइल के बीच संबंधों में तनाव पैदा हो सकता है, क्योंकि इसराइल को इस वक्त एक्सप्लोसिव की काफी सख्त जरूरत बनी हुई है। हालांकि मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं इसके पीछे स्पेन की तो नहीं अमेरिका की ही चाल होगी, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि अमेरिका ने भी हथियार नहीं भेजे इसराइल को, और यहां पर भी मैंने वही बात बताई थी कि इससे इसराइल और अमेरिका के बीच में संबंध खराब हो सकते हैं, क्योंकि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने साफ तौर पर कह दिया था कि हम शांति चाहते हैं, इसीलिए हम कोई हथियारों की शिपमेंट नहीं करेंगे, और ठीक स्पेन ने वो काम अमेरिका के कहने पर किया है। फिलहाल आपको क्या लगता है? चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों डीआरडीओ की गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट को ड्राई Kaveri engine का एक नया बैच मिला है, जिसे कि गोदरेज एरोस्पेस के द्वारा उन्हें दिया गया है, और इन इंजनों को स्वदेशी फाइटर जेट में इंटीग्रेट करने का रास्ता अब साफ हो गया, लेकिन इससे पहले इसके और परीक्षण और सर्टिफिकेशन भी किए जाएंगे। और ये डेवलपमेंट ड्राई कावेरी प्रोग्राम के लिए काफी महत्वपूर्ण कदम है, जिसका इस्तेमाल घातक अनमैन्ड स्ट्राइक कॉम्बैट एयरक्राफ्ट में किया जाएगा और बाकायदा घातक के लिए एक शक्तिशाली इंजन भी डेवलप करना है। और लगभग एक दशक की देरी के बाद भारत की ये परियोजना काफी तेजी पकड़ रही है। कुछ सूत्रों के अनुसार GTRE ने ड्राई Kaveri engine में से एक को आफ्टर बर्नर सेक्शन के साथ भी इंटीग्रेट करने की योजना बनाई है और इस इंजन के फ्लाइट टेस्टिंग के लिए पुराने जो L S P L C A Tejas mark one aircraft है उन पर लगाया जाएगा और उड़ान परीक्षण अगले दो साल के अंदर शुरू हो जाएंगे। और ये इंजन की 73 किलोन्यूटन थ्रस्ट उत्पन्न करने की क्षमता को मान्य करेगा और यहीं से एक नए इंजन कैटेगरी का भी विकास किया जाएगा। दरअसल डीआरडीओ का जो अल्टीमेट गोल है वो है 90 किलो न्यूटन क्लास का इंजन तैयार करना, जिसका इस्तेमाल वर्तमान में Tejas mark one A fighter jet को पावर देने वाले एफ फोर जीरो फोर इंजन के संभावित विकल्प के रूप में इस्तेमाल करना है। अब दोस्तों कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि इन परीक्षणों की सफलता डीआरडीओ के लिए एफ फोर जीरो फोर इंजन के रिप्लेसमेंट ऑप्शन के रूप में 90 किलो न्यूटन इंजन की पैरवी करने का मार्ग प्रशस्त करेगा और भविष्य में Tejas mark one A fleet के इंजन अपग्रेड इन्हीं के जरिए किए जाएंगे। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। Indian Air Force अब नए खुफिया यानी कि स्पाई प्लेन्स को शामिल करने की योजना बना रही है और इस योजना में एयरबस 319 श्रेणी के विमानों की खरीद शामिल है, जिन्हें कि एक यूज मार्केट से लिया जाएगा और इन्हें state of the art military platform में बदला जाएगा। और यही नहीं दोस्तों, सेंटर फॉर एयरबॉर्न स्टडीज यानी कैप्स के नेतृत्व में इस परियोजना का लक्ष्य तीन नए सिग्नल इंटेलिजेंस और कम्युनिकेशन जैमिंग सिस्टम एयरक्राफ्ट विकसित करना है। और ये नेक्स्ट जनरेशन के जासूसी विमान यानी कि स्पाई एयरक्राफ्ट भारत की हवाई निगरानी और संचार यानी कि कम्युनिकेशन डोमिनेंस को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। भारतीय वायुसेना इस परियोजना के लिए बिल्कुल नए विमानों पर विचार कर रही है, जबकि कहा जा रहा है कि ओपन मार्केट से जो यूज्ड एयरबस 319 श्रेणी के विमान हैं उन्हें ही खरीदा जाएगा और उसके बाद इनमें मॉडिफाई किया जाएगा और इन एयरक्राफ्ट्स में अपग्रेड के बाद अत्याधुनिक सेंसर्स और सिस्टम्स भी लगाए जाएंगे, जिन्हें कि खास तौर पर सिग्नल इंटेलिजेंस और जैमिंग के लिए डिजाइन किया गया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। BEML लिमिटेड को नॉर्दर्न कोल फील्ड लिमिटेड से BH hundred rear dump ट्रकों की 28 यूनिट की आपूर्ति का ऑर्डर मिला है। ऑर्डर की कुल कीमत 250 करोड़ रुपए है। BH hundred rear dump truck को 100 टन तक के पेलोड के परिवहन के लिए इंजीनियर किया गया है, जिसे विशेष रूप से हैवी ड्यूटी खनन कार्यों में ओवरबर्डन और कोयले के कुशल प्रबंधन के लिए डिजाइन किया गया। यह ऑर्डर NCL के साथ BMEL की निरंतर साझेदारी में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर भी है। BEML BH hundred rear dump truck अपने मजबूत डिजाइन, उन्नत सुविधाओं और ऑपरेशनल एफिशिएंसी के लिए जाना जाता है।
बढ़ते नेक्स्ट बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, Tejas mark one A fighter jet की डिलीवरी इस साल जुलाई में की जाएगी। हाल ही में एक रिपोर्ट के मुताबिक ट्रायल की ये प्रक्रिया जुलाई तक पूरी हो जाएगी। इसके बाद पहले जेट की डिलीवरी Indian Air Force को कर दी जाएगी। एयरफोर्स और एचएएल के बीच अड़तालीस हजार करोड़ रुपए की डील हुई है और इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत तिरासी जेट Indian Air Force को मिलने हैं। और यही नहीं दोस्तों, इन तिरासी के अलावा भारतीय वायुसेना सत्तानवे अतिरिक्त फाइटर जेट्स के लिए ऑर्डर देने की योजना बना रही है। दरअसल Tejas mark one A fighter jet में 65% से अधिक स्वदेशी कंपोनेंट्स लगाए जा रहे हैं। यही नहीं, ये फाइटर जेट आधुनिक फोर प्लस पीढ़ी का फाइटर जेट है। ऐसे में दोस्तों कहा यह भी जा रहा है कि भारत का ये फाइटर जेट पाकिस्तान को एक बड़ी टक्कर भी देगा। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, एनआईए ने पाकिस्तानी खुफिया एजेंट से जुड़े भारतीय नौसेना जासूस एक और आरोपी के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल कर लिया है। चार्जशीट में कहा गया है कि इस मामले में अमान सलीम शेख आरसी मुख्य आरोपी है, जिसने रक्षा प्रतिष्ठानों के संबंध में गुप्त जानकारी इकट्ठा करने के लिए भारतीय नौसेना कर्मियों को हनी ट्रैप में फंसाने के लिए पाकिस्तानी एजेंटों को मिलाया था। बता दें कि अब इस शख्स पर आईपीसी और यूएपी एक्ट की कई धाराओं के तहत आरोप दर्ज कर लिया गया है। इसके अलावा एनआईए अब आगे की जांच में भी जुटी है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों, इसरो अब एक नए एनजीएलवी का डिजाइन तैयार कर चुका है और अब सरकार की तरफ से इसे परमिशन मिलना बाकी है और सरकार की तरफ से परमिशन मिलते ही ये देश का नया रॉकेट बन जाएगा। और साथ ही दोस्तों, इसरो रॉकेट के मामले में रशिया, अमेरिका, यूरोप, चीन समेत पूरी दुनिया को बड़ी टक्कर भी दे पाएगा। नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल यानी कि एनजीएलवी एक हैवी लिफ्ट रॉकेट होगा जो कि पूरी तरीके से पीएसएलवी की जगह भी लेगा। हालांकि इसका डिजाइन अब पूरा ही होने वाला है और एनजीएलवी रॉकेट थ्री स्टेज का रॉकेट होगा। ये दस टन तक के पेलोड को जियो स्टेशनरी ट्रांसफर ऑर्बिट में पहुंचा सकता है। साथ ही अन्य रॉकेटों की तुलना में काफी किफायती होगा। तो फिलहाल इतने तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न जवाब है, आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।